हालो जी, वेलकम बेक टो माई न्यू ब्लोग, आज मुझे कहीं और जाना था और अब मैं किसी और जगह पे जा रहा हूँ, बहुत ही जादा फ्रस्टरेशन के साथ मेरा दिमाग घूम रहा है, पर आपके साथ भी कभी के भी ऐसा होता होगा कि आप कुछ करना चार है और वो ना हो पा रहा हूँ, तब आपका दिमाग फ्रस्टरेशन हो जाता है, सेम अभी मेरे साथ ऐसा हो रहा है, इसलिए अभी मैं एक ऐसे जगह पर जा रहा हूँ, जहां पर जाने के बाद मेरा फ्रस्टरेशन दूर हो जाएगा, वहां पर जाके मेरा फ्रस्टरेशन यह वाड बज़े रेडियम हो गए है आज हेलमेट नहीं लेंगे क्योंकि मेरा जो माउन्ट है हेलमेट माउंट उसमें कुछ दिक्कत आ रही है मैं क्या बें ज़गा पर जा रहा हूं वहां पर हेलमेट साथ में लेकर गूमना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा इसलिए पाने लेके बस अभी निकलते हैं तो यह बिचारा कुट्टा हमारे गेट में कस गया रहा है तो आज मैं जिस जगा पे जारोंस जगा का नाम है पिल्वा हिल पिल्वा डूंगर हम लोग गुजरायते में हिल को डूंगर बोलते तो मैं पिल्वा डूंगर जा रहा हूँ बेसिकली पिल्वा डूंगर गुजरायत का लास्ट हिल है क्योंकि इसके पाद महाराष्ट का पॉडर लग जाता है तो पिल्वा डूंगर आने के लिए सबसे पहले आपको वास्दा आना पड़ेगा तो वास्दा आने के बाद या तो आपको गुगल में अप्सेट कर ले ना या फिर खाटा आंबा और ये गंदा नाम वाली रास्ते से आगे बड़ेगा एक चीज की गैरंटी है ये रास्ता आपको इतनी खुपसूरती देगा ना इतनी खुपसूरती आपको प्रदान करेगा कि आप जगा जगा पे रुखना जाओगे बट रुखना नहीं है थे जगा एंद करना काना कि अपक्रणा फिर दूमलाजी बहुत आगे बड़ गई है बट सभी कभी गुगल में पे ट्रस नहीं करना चाहिए तर राइड कर दो तो गाइस पिल्वा डूंगर बिल्कुल मेरे सामने है पिल्वा हिल मेरे सामने है उसकी उचाई देखे ना से अब भी फोट्वे लगी है वह देखे कैमेरे में आपको छोटा देख रहा है बड़ ज्यादा इंचा रहा है तरप जद्वरस्तो गाम चोरवानी चोरवनी सोरी चोरवनी कब को पिल्वा डूंगर आने के लिए चोरवनी गाव में आना पड़ेगा और यहां से जा रहा है रास्ता उपर बाइक जाये के नहीं उपर तक वह नहीं पदा पहाड काफी उचा है लेट सी कि चलो कुछ लोग उपर जा रहे और इन्होंने मुझे बता है कि बाइक उपर दख जाएगी अभी जो डर लग रहा था ना क्योंकि यहां तक आने में मुझे तीन बज़ गज़ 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 अ कि अगज़ जाहां तक मुझे पता है यहां से उपर जड़ना है अब आगे एक रास्ता जा रहा है वहां बाइक जाएगी कि नहीं उपर तक वो मुझे ने पता है पिछे कुछ लोग आरहा है बाइक लेगे इन से पूछने के लिए मैं यहां पर रुका हूं है अब आगे उपर हुदी कि लगे वोदी जहां है अ वात करेंच चला आई भाइव पाचर भाचर जो आदें पाचर बात पाचर जो अदें पाचर पाचर अधिया एक बाद मुझे आपको बतानी है अगर आपकी बाइक के टायर नए नहीं है पूराने है तो यहां पर आप 100 परसंट गिर सकते हूं मैं अभी उस बाइका वेट कर रहा हूं क्योंकि मुझे तीनों में से को रिक्वेस्ट करनी है कि मेरी बाइक चला ले और मैं पीछे बेट हूं ताकि मैं ऐसे उपास जात हुए शॉट्ले सकों ड्रोन से तो गाइद हैंगफली वो भाइने हेल्प की पड़ मेरी बाइक का वजन बहुत कम है तो उसकी वज़े से बाइक का टायर उपर से ऐसे ऊपर उठ जाता है तो अब मुझे खुदी ही चलाने पड़ेगी उपर जाके अभी आपको दिखाऊंगा तो गाइज पहुँझगा मुझा म करई छेल एक मेरी आता हम। नंऌकर टूहीं तो शॉर रहां जाएज फैलिया है अाई जाएर के आख गए शक्धिक दूहाज किसी आभी बलाई होड़े मुझा था को शॉट यह भाई लोग मुझे मिल गए जुनों नहीं यहां तक आने में मेरे बहुत हल्प की वर्ना पूरे रास्ते में कोई दिखी नहीं रहा था और यहां का जो व्यू है वह आपको स्पीचलेश कर देगा लेट में शो यू यह टोप यू है यह वाईन मुझे बताए कि वहां पर पानी का एक फुन्ड है अगर आपको देखना हो तो यहां पर देख सकते हैं और में अट्रेक्शन तो यही है यह एक चोटा सब देव स्थान है तो पिंधार देव बोलते हैं और यह भाईन मुझे बताए कि देव कि अब देव दिवाली आने ही वाली है बेना लगेगा है कि भाई लोग नारियल लेकाए रिचौल पर्फॉर्म करेंगे भी यहां पर तो आज यह लोगों के साथ मैं भी लिचौल में जहों जैस्टी शामिल हो गया हूं मैं भी किसे पिसे जाराब अभी वहां जाके यह न अज। गलेस सब्हां जहां जहां जब ए्ट ए şव ठबेंड टूमाराब कि अगाइब जाडवत जाएब तो जाएब जाएब तो इस गाउं में बड़ा हुआ ना वहां पे उस गाउं के लोकल्स के साथ में जाता था यह सब रिच्वल परफॉर्पर्वर्म करने बहुत मज़ा था था नाइट स्टेगरते थे वहां पर आज यह मौका में गया हिन ल सब्सक्राइब तो यह जगह इतनी खदरनाक नहीं है बट शाम होने से पहले आपको घर पे निकल जाना चाहिए क्योंकि राश्ते में आपको कोई इंसान नहीं दिखेंगे तो अब मैं पिंड़ादेव पर थोड़ा मत्था टेकने जा रहा हूं सबसे पहले तो मैंने मेरे शॉक्स निकाल दिये जूते तो बीचे निकाल दिये हैं और ऐसी स्पिरुट्यल जगह की इजद करना हमारा फर्ज है अगर आप यहां पर आओ अगर आप ऐसी कोई भी जगह पर आओ प्लीज यह जरूर कीजिए चली अभी नहीं जाते हैं सबसे पहले मैं बस इतना बताना चाहता हूं कि यह जो पत्थर है वह ऐसे कैसे खड़ा है यह देखें बिल्कुल एज पे खड़ा है यह देखें आज मेरे जितनी फ्रस्ट्रेशन थी घर पे वह बाइक चलाने में निकल गई पूरा गुस्सा निकल गया है अब ना अब इस जगह को अच्छे से देखते हैं अब जो नैक शॉट आएगा वह उपर से आएगा स्क्राइब च्रवगा जब लॉटाग जग हैं अबस्ति आएगा अबस्ति अच्छे आएगा उच्छें यह जुटागा यह बड़ागा जो शॉटख प्रवब टॉटागा उड़ागा तो रॉटागा कर दो कर दो कर दो कर दो लास्ट हिलोब गुजरात यानि पिल्वा हिल पिल्वा डुंगर इसे गुजरात का लास्ट हिल इसलिए कहते हैं क्योंकि ये हिल खत्म होते ही महाराष्ट की बॉडर सूर होती है देव दिवाली के दिन यहाँ पे मिला लगता है गुजरात और महाराष्टे से कई आदिवासी इस दिन यहाँ पे आखे इने पूजा करते हैं ऐसा सुनने में है कि जो बाले होते हैं यानि जो गाये पेस चराते हैं उनकी यहाँ पे एक अलग ही आस्ता है कि अभी बज़े शाम के पांच और जैसे कि आप लोग देख रहे सूरज अभी डूबने वाला है और वो दो भाई लोग मुझे मिल गए फॉर्चनेटली वरना मुझे भी डर लगना स्टार्ट हो गया था क्योंकि यहाँ का रास्ता और यह जो एरिया है ना पूरा जंगल है यहाँ पे जादा कोई लोग दिखते भी नहीं मेरे साथ जो लोग आयो थे वो तो चले गए थोड़ी दिर बैठके मैं बस यह ड्रोन शॉट्स ले रहा था तभी यह लोग आ गए तो उन लोगों के आने के बाद मैंने जी बर की इस जगा को एंजोई किया है तो यहाँ पर आप आना चाहते हो तो यहाँ पर आने का बैस जो टाइम है वो मॉन्सुन है मॉन्सुन में यह जगा की खुबसूरती एक अलग ही लेवल पर चली जाती है बट स्टिल मुझे तो बहुत अच्छी लगी यह जगा है कि पस चली अब निकल दे अन्देरा होने वाला है रास्ता थोड़ा अंजान है तो दूर जाना है कर दोड़ा है कर दोड़ा है